हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपके अपने चैनल study IQ premium में। आज देखने वाले हैं बच्चों हम जो BSF का ट्रेडमैन का एग्जाम हुआ था 4/12/2022 को, इसके जो सेकंड शिफ्ट के जो क्वेश्चन थे जीके जीएस के, वो आपके सामने हम डिस्कस करने वाले हैं, जो कि सेकंड शिफ्ट में पूछे गए थे जीके जीएस के क्वेश्चंस। ठीक है, तो ये हमारे बच्चों द्वारा हम तक पहुंचाए गए हैं, तो जो भी क्वेश्चन हम तक पहुंचाए गए हैं उनका एनालिसिस हम करने वाले हैं आज सेकंड शिफ्ट के पेपरों का। ठीक है, फर्स्ट शिफ्ट की वीडियो हम बना चुके हैं, उसको अभी तक नहीं देखा है आपने तो उसको जा कर के देख सकते हैं, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड हो जाएगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को, बेल आइकन को ज़रूर दबा लें बच्चों। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए, आपसे पूछा गया था राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है। तो देखिए 5 वर्ष का इसका एकदम राइट आंसर है। जो बच्चे 5 वर्ष लगा करके आए हैं एकदम सही आंसर है। तो बच्चों ये आपका फर्स्ट आंसर क्वेश्चन हो गया, राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है, तो ये पूछा गया था। अगला क्वेश्चन बच्चों पूछा गया था, देखिए नंद वंश का प्रथम शासक आपसे पूछा था, नंद वंश का प्रथम शासक, तो ये था महापदानंद। ठीक है, तो ये, ये ऑप्शन जिसने लगाया बच्चों ने वो एकदम करेक्ट आंसर होगा उनका। ठीक है, नंद वंश का प्रथम शासक महापदानंद। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया था बच्चों, देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भारत में सबसे पहले किस चीज को जीआई टैग, देखिए जीआई टैग, ठीक है, जीआई टैग मिला था, तो ये मिला था बच्चों दार्जिलिंग की चाय को। ठीक है, दार्जिलिंग की चाय को ये प्राप्त हुआ था सबसे पहले भारत में जीआई टैग इसको प्राप्त किया गया था दार्जिलिंग की चाय को। ठीक है, तो ये आपसे पूछा गया था। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया बच्चों, कितने लोगों को अब तक 2 बार नोबेल पुरस्कार मिला है? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या गया है बच्चों, 4 लोगों को। ठीक है, अब तक जो मिला है 2022 तक 4 लोगों को आपका नोबेल पुरस्कार 2 बार प्राप्त हो चुका है। ठीक है, जिन लोगों को 2 बार नोबेल पुरस्कार मिला है उनकी संख्या है 4। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, बक्सर का युद्ध। देखिए बक्सर के युद्ध किस वर्ष आपका लड़ा गया था ये आपसे पूछा गया, तो ये लड़ा गया था बच्चों 1764 में। ठीक है, 1764 इसका एकदम करेक्ट आंसर है। बच्चों जो भी क्वेश्चन हमें प्राप्त हुए हैं उन क्वेश्चनों को हम करा रहे हैं, एक दो क्वेश्चन इसमें कम है तो उससे माइंड ना करें बच्चों, जितने बच्चों तक, जितने हमारे क्वेश्चन जो हम तक पहुंचाए गए हैं बच्चों तक उतने हम करा रहे हैं आपको। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया था बच्चों, भारत के अधिकतर नदियां कहाँ गिरती हैं? तो कहाँ पे गिरती हैं? तो ये गिरती हैं बच्चों बंगाल की खाड़ी में जाकर के। ठीक है, बंगाल की खाड़ी में सबसे अधिक नदियां जो है भारत की जाकर के गिरती हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, प्रार्थना समाज के संस्थापक आपसे पूछे गए बच्चों, प्रार्थना समाज के संस्थापक, तो ये है आत्माराम पांडुरंगा, ठीक है। आत्माराम पांडुरंगा जो है प्रथम प्रार्थना समाज के संस्थापक हैं, ठीक है, ये आपसे पूछा गया। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया बच्चों, रजिया सुल्तान किस वंश से संबंधित है? तो ये है बच्चों गुलाम वंश से संबंधित। देखिए कुछ बच्चों ने कहा कि गुलाम वंश उसमें ऑप्शन में नहीं था, तो देखिए गुलाम वंश को ही दास वंश कहा जाता है और मामलूक वंश भी इसे ही कहा जाता है। तो ये भी ऑप्शन में अगर होंगे तो वो आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। गुलाम वंश नहीं था तो दास वंश और मामलूक वंश अगर उसमें होगा तो एकदम करेक्ट आंसर इनमें से आपका जाएगा, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर था बच्चों। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया बच्चों, P M F B Y, तो इसकी फुल फॉर्म आपसे पूछी गई। तो देखिए इसकी फुल फॉर्म है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, ठीक है। तो इसकी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, इसकी फुल फॉर्म आपसे ये पूछी गई थी। तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है बच्चों, अगला क्वेश्चन पूछा गया था अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस से संबंधित, ये कब मनाया जाता है आपका? तो ये मनाया जाता है बच्चों 11 अक्टूबर को, ठीक है। 11 अक्टूबर को ये मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। <clears throat> तो ये आपका पूछा गया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। देखिए अगला क्वेश्चन, इंडिया एयरफोर्स ने कौन सा हेल्थ ऐप लॉन्च किया गया था? देखिए इंडिया एयरफोर्स द्वारा कौन सा है हेल्थ जो ऐप लॉन्च है हाल ही में किया गया था इसके द्वारा, तो ये है मेड वॉच, ठीक है। मेड वॉच दो है आपके इंडिया एयरफोर्स द्वारा ये लॉन्च किया गया था, हेल्थ ऐप है ये, ठीक है। तो ये इसका पूछा गया था, ये करंट का क्वेश्चन आपके लिए पूछा था। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा था, चंद्रा और भागा। देखिए चंद्रा और भागा नदियों के संगम में, संगम से संगम से कौन सी नदी बनती है, किस नदी का निर्माण होता है? तो ये चिनाब नदी एकदम करेक्ट आंसर था बच्चों इसका, चिनाब नदी एकदम करेक्ट आंसर था, ठीक है। चंद्रा और भागा के संगम से आपका चिनाब नदी का निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था बच्चों, केंद्र शासित प्रदेश जो पूर्णतः द्वीपों द्वारा विकसित है, जो पूर्णतः द्वीपों से विकसित है या द्वीपों द्वारा बनाया गया है, तो ये है आपका लक्षद्वीप, ठीक है। लक्षद्वीप में जो द्वीप द्वारा इसका निर्माण हुआ है, ठीक है बच्चों, तो ये आपसे पूछा गया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे बच्चों पूछा गया था, किसान की आय किस वर्ष तक दुगनी करने का सरकार द्वारा लक्ष्य रखा गया? तो देखिए ये रखा गया है 2022, अभी तक दुगनी हुई है या नहीं हुई, सॉरी बच्चों अभी तक दुगनी हुई या नहीं हुई ये तो सभी को पता है, लेकिन जो लक्ष्य था 2022 था, ठीक है। तो किसानों की आय को दुगनी करने का लक्ष्य जो रखा गया था ये आपसे पूछा गया बच्चों, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, किस सन में भारत का शासन ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से सीधे ब्रिटिश शासन के हाथों में चला गया? तो कौन सी सन में चला गया? तो ये गया था सन अठारह सौ अट्ठावन में, ठीक है। इसका राइट आंसर है बच्चों अठारह सौ अट्ठावन। ये था सन में भारत शासन ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से सीधे ब्रिटिश शासन के हाथों में चला गया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेंगे। अगला क्वेश्चन बच्चों पूछा गया था, देखिए किस शास्त्रीय नृत्य में सिर पर मटकी रखकर उसमें आग लगाकर नाचते हैं? बताइए कौन सा वो नृत्य था, ये आपसे पूछा गया था। तो ये था बच्चों कथकली, ठीक है। जो बच्चे कथकली लगा करके आए हैं एकदम करेक्ट आंसर है बच्चों, ठीक है। ये आपसे पूछा गया था कि कौन सा नृत्य है जिस पर मटकी रख कर के सर पर उसमें आग लगा दी जाती है और उसे डांस किया जाता है उसको रख करके, ठीक है। तो ये कथकली था। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए आपसे पूछा गया था बच्चों, नागार्जुन किस भाषा के लेखक थे? ये आपसे पूछा गया। तो किस भाषा के लेखक थे ये नागार्जुन? हिंदी और मैथिली के, ठीक है। किस भाषा के थे बच्चों? हिंदी और मैथिली के ये भाषा के लेखक थे। तो देखिए बच्चों, आने वाली क्लास में हम आपको हिंदी के क्वेश्चन भी प्रोवाइड कराने वाले हैं, तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए। जिस बच्चे ने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है, चैनल को subscribe जरूर कर लें बच्चों। अभी तक वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। और आपको ये क्वेश्चन कैसे लगे और आपसे मैच खा रहे हैं या नहीं खा रहे हैं, ये भी हमको आप कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक ज़रूर करें बच्चों। कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताएं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और आने वाली हिंदी की जो क्वेश्चन है उनको देखना ना भूलें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।